तो कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सभी जहाँ कहीं भी होंगे बहुत अच्छे होंगे और अपनी health, family, third most important आपकी स्टडीज़। आशा करता हूँ आप सभी जहाँ कहीं भी होंगे इनका ध्यान जरूर रख रहे होंगे, ठीक है, वेरी गुड, रखना है ना, वेरी गुड। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी रुकावट के। हम लोग स्टार्ट करते हैं। हम लोग सीक्वेंस एंड सीरीज़ को स्टडी कर रहे थे। सीक्वेंस को मैंने कहा था बाद में पढ़ाऊंगा और सीरीज़ को पहले स्टार्ट किया है। सीरीज़ में हम लोगों ने काफ़ी कुछ पांच क्लासेस के अंदर किया है, ठीक है, और आज हम लोग आगे बढ़ेंगे। Geometric Series जो होती है उनकी कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी पे हम लोग बात करेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं ना? मैंने आपको एपी वाली सीरीज़ बता दी थी, मैंने आपको ट्रिक्स बताई थी, शॉर्ट ट्रिक्स क्या बताई थी मैं आपको एक बार रिवाइज दिला दूं। मैंने कहा था अगर कोई सीरीज़ इस फॉर्म में हो, समेशन, समेशन को मारो गोली, इसको देखो one upon one two three multiply में प्लस वन अपॉन दो मल्टीप्लाई तीन मल्टीप्लाई चार प्लस वन अपॉन, अगर मान लीजिए आपकी कोई सीरीज़ भी है जनाब इस तरीके से में चल रही है, इन्फिनिटी तक जा रही है, तो आप इसका सम विद इन सेकेंडों में लिख सकते हैं, ठीक है। तीन से चार सेकंड के अंदर आप इसका सम लिख सकते हैं। और दूसरी मैंने आपको एक सीरीज़ बताई थी, मैंने कहा था अगर कोई सीरीज़ इस फॉर्म में चल रही हो, ठीक है, one in one upon one into four plus one upon two into five plus one upon three into six plus dot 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 infinity, ये सीरीज़ हैं दो, तो आप इनका सम लिखना चाहें और आपको बताना है कि ये convergent है कि Divergent है, आप तुरंत बता सकते हैं। कैसे बता सकते हैं? पहली वाली सीरीज़ को उठाइए। पहली वाली सीरीज़ में एक मैंने आपको बताया था तरीका, जैसे क्या था, यहाँ पे मैं याद दिला दूँ या फिर मैं तुरंत आपको सम लिख के दिखा दूँ, रिवाइज करा दूँ। देखिए मैं रिवाइज करा देता हूँ। अगर कोई भी सीरीज़ इस फॉर्म में n, n plus one, n plus two, इसका मान लीजिए एक general term dot dot n plus m, ऐसे चलता चला जा रहा, कोई भी सीरीज़ है वन अपॉन करके, और आपको इसका सम लिखना है, तो इसका सम की वैल्यू पता क्या होगी? सम की वैल्यू होगी one upon m into one upon m factorial, ठीक। अगर आपकी कोई सीरीज़ इस तरीके में उसका nth term n n plus m है, ये एनथ टर्म है, तो उसका सम जो होगा सीरीज़ का सम क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, सम बताइए क्या होगा। सम उसका होगा वन अपॉन एम, ठीक है, मल्टीप्लाई ब्रैकेट, वही मतलब ब्रैकेट मल्टीप्लाई की बात है, ठीक है, ये हो गया। और one upon one plus one upon two plus ऐसे लिखते रहिए वन अपॉन एम तक। क्लियर? हम लोगों का क्वेश्चन देखिए क्या है, क्वेश्चन देखिए क्या है हम लोग का, हम लोगों को यहाँ पे लगे कि वन अपॉन एम हम लोगों का कितना है, हम लोग का एनथ टर्म इसमें क्या हो गया, एन, एन प्लस वन और एन प्लस टू, यही तो हुआ हमारा। तो इसमें एम की वैल्यू कितनी हो गई, ये एम हमारा हो गया, यानी कि one upon two into one upon two factorial, यानी कि आंसर वन अपॉन फोर आ जाएगा। इस केस में क्या जाएगा, एन, एन प्लस थ्री हमारा एन टर्म हो गया, और आंसर क्या आ जाएगा, one upon three into one upon one plus one upon two plus one upon M तक लिखना है, और एम थ्री है तो यहाँ पे आ गया, इसको सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये सब मैंने आपको बताया था पहली क्लास में, प्रीवियस क्लासेस में, कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी। आज हम लोग Geometric Series के बारे में बात करेंगे कि कोई भी Geometric Series होगी तो आप उसको देख कर कैसे बता सकते हैं कि ये हमारी भाई साहब convergent है या Divergent है। ठीक है, ठीक है, Geometric Series के बारे में। ओके, देखिए मान लीजिए हमारी कोई Geometric Series, हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, one plus x plus x square plus dot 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 infinity तक, ये मेरी एक जीपी है। ठीक, ये convergent कब होगी, कोई भी जीपी convergent कब होगी, ये वाली is convergent if, convergent कब होगी, if x is, x यहाँ पे क्या है भाई साहब, इसका कॉमन रेशियो है, कॉमन रेशियो वन से कम होगा, ठीक है, जहां पे एक्स जो है वो पॉजिटिव हो, ठीक है, ये कंडीशन है, ये convergent तब होगी। एंड Divergent जनाब कब होगी, Divergent if जो कॉमन रेशियो है यानी कि एक्स हमारा ग्रेटर देन और इक्वल टू वन होगा, तो जनाब हमारी क्या होगी, Divergent होगी। चलिए अब इसको एक्सप्लेन करते हैं, थोड़ा देखते हैं, डिटेल्ड में देखते हैं एक्सप्लेनेशन। अब इसका हम लोग एक्सप्लेनेशन करेंगे किस तरीके से। ये जो मेरी पहली बात है कि अगर इसका कॉमन रेशियो वन से कम है तो हमारी क्या होगी, ये convergent होगी, यानी कि हमारा कॉमन रेशियो हमारा एक्स है, वो वन से क्या है, कम, लेस देन वन है। ठीक, नाउ अब देखिए एस एन हमारा क्या हो जाएगा, एस एन क्या होता है, जैसे हमारी कोई ये मेरी ये जो सीरीज़ है, मेरी सीरीज़ क्या है, मेरी सीरीज़ है वन प्लस, मतलब हमारी जो सीरीज़ है वो कैसी है, किस फॉर्म में है, सीरीज़ हमारी इसी फॉर्म में तो है, one plus x plus x square plus x cube plus dot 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 infinity तक है। अब इसका हमें एस एन निकालना, एस एन क्या होगा, ठीक, फॉर्मूला मुझे आपको पता है ना, फॉर्मूला क्या होता है, मैं यहाँ पे ए जब कॉमन रेशियो कम होता है, मतलब ठीक वन से कम होता है, तो फॉर्मूला क्या होता है, ए वन माइनस are, यहाँ पे common ratio power n upon one minus r, यही तो होता है। तो यही फॉर्मूला लगाइए, ए यहाँ पे वन है, ए ठीक वन माइनस are क्या होगा, आर की वैल्यू क्या है, एक्स और एक्स की power n upon one minus r, r की आ है, एक्स है, ये आ गया मेरा फॉर्मूला। इसको जब हम लोग अलग करेंगे तो मेरा अलग करने के बाद में ये आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, हम्म, x power n upon one minus x, ठीक है, इतना आ गया। इतने में मेरे हिसाब से किसी को कोई भी दिक्कत नहीं होगी, एस एन हमारा आ गया इंडिविजुअल में, ठीक है। अब हम क्या करते हैं नेक्स्ट स्टेप में, अब हम लोग लिमिट करेंगे, limit n tend to infinity S n, तो लिमिट दोनों पे पुट कराइए, limit n tend to infinity, ठीक है, one upon one minus x minus limit n tend to infinity. अब इस वाले पे लिमिट पुट कराइए, इस पे क्या आ जाएगा, one upon one upon one, limit इसमें क्या आ जाएगा, हम्म, देखिए इसमें क्या आएगा लिमिट, ये मेरा था क्या वैसे, एक्स एन था, x n upon one minus x, तो limit x n upon one minus x ये है, ठीक है। अब आप देखिए मैं इसमें जब कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा, इसकी वैल्यू यही आ जाएगी क्योंकि यहाँ पे है ही नहीं एन माइनस, यहाँ पे one upon one minus x को मैंने अलग लिख लिया। अब लिमिट, क्योंकि लिमिट तो हमें एन पे पुट करा ली ना, एक्स पावर एन, ये हो गया, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। One upon one minus x minus, अब आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये तो आपका इतना ही आ गया, लेकिन जब आप इस पर लिमिट पुट कराएँगे, limit n tend to infinity करेंगे इस वाले पे, तो यहाँ पे एक्स की पावर इन्फिनिटी आ जाएगी, ठीक है। और एक्स आपका क्या है, वन से कम है लेकिन बहुत छोटा नंबर है, मान लीजिए वन अपॉन टू और वन अपॉन टू की पावर इन्फिनिटी करोगे तो जीरो ही चला जाएगा, तो इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी, यानी कि हमारा आंसर क्या आ जाएगा, one upon one minus x. ये हमारा क्या है, एक फाइनाइट वैल्यू है। फाइनाइट मतलब क्या है ये हमारा, ये हमारा फाइनाइट मतलब क्या है, ये फाइनाइट मतलब क्या होगा, ये हमारा convergent हो गया, समझ रहे हैं। केस वन आपको समझ में आया, ये हमारा जो केस वन है ये क्लियर हुआ ना, केस वन, ये हमारा केस वन है, ये क्लियर हो गया होगा, very good very good. Case two देखिए, केस टू, केस टू में हमारा क्या है, जब मान लीजिए एक्स हमारा है, केस टू में भी अब दो केस होंगे, जैसे कि मान लीजिए जब एक्स इक्वल टू वन हो जाएगा तब, और दूसरा केस कब बनेगा जब एक्स ग्रेटर देन हो जाएगा वन के, ठीक है, ये दो केस बनेंगे। तो जब मान लीजिए एक्स इक्वल टू वन है तब क्या होगा, तो एस एन क्या हो जाएगा, एक्स की जगह पे वन पुट कर दिए तो one plus one plus one plus one plus dot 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 infinity तक जाता रहेगा, ठीक। मतलब ये कब तक जाएगा, एन टाइम्स तक जाएगा, एन टाइम्स तक चलता रहेगा, ठीक है, क्योंकि हमारे पास एक्स की एन टाइम्स है ना ये, तो एन तक चलता रहा, ठीक है। इसका सम करेंगे वो एन आएगा, ठीक। लिमिट पुट कराइए, limit n tend to infinity S n, इसकी वैल्यू पुट कराइए, इन्फिनिटी आ जाएगी। एन की जगह पे आप डालो इन्फिनिटी तो इन्फिनिटी आ जाएगा। इन्फिनिटी का मतलब क्या होगा हमारे ये, the series is divergent, finite value थोड़ी ना आई, क्लियर हुआ ना? सीरीज हमारी क्या हो गया, Divergent हो गई।